अनिल, ये बताइए कि आपके क्षेत्र में व्यापारियों और उद्योगपतियों की क्या समस्याएँ हैं, उनको आप कैसे उसका समाधान करेंगे?
ये है सर हमारा राई क्षेत्र एक उद्योग नगरी, छोटी उद्योग नगरी भी कह सकते हैं राई को हम, क्योंकि यहाँ कुंडली इंडस्ट्रीज एरिया पड़ता है और राई में भी इंडस्ट्रीज एरिया है। यहाँ की छोटी लघु इकाइयाँ हैं जी, स्मॉल इंडस्ट्रीज हैं, तो इनकी कई बार लाइट की दिक्कत रहती है, ये बड़े परेशान रहते हैं, समय पर लाइट नहीं आती, फॉल्ट रहते हैं, तो उनको लाइट की समस्या को दूर करूँगा ताकि उनका अब हर्जाना होता है लाइट की वजह से, उनकी लेबर का बड़ा नुकसान होता है। जनरेटर से, क्योंकि आजकल डीजल बड़ा महंगा है, जनरेटर से काम करेंगे तो कॉस्ट बढ़ेगी, उनको नुकसान होगा। इसलिए मैं कोशिश करूँगा हर लघु यानी क्षेत्र में लाइट की पूरी व्यवस्था हो, स्पेशल एक कमेटी बनाऊंगा ताकि वो उसकी लाइट पे बिजली वालों के ऊपर वो देख रेख करें।
और व्यापारियों क्या समस्या है?
व्यापारियों की समस्याएं कई बार आते हैं लोग अपने लेबर ऑफिस से आ जाता है कोई, उनसे भाई यहाँ के घूसखोरी करते हैं, तो उसको मैं रोकूंगा, बंद करूंगा ताकि कोई एक्साइज वाला आके तंग करने लग जाता है नाजायज़, तो ये इन सब चीज़ों को मैं रोकूंगा।
सुरक्षा की कोई समस्या नहीं वहाँ,
इंस्पेक्टर राज से
है जी?
सुरक्षा व्यापारियों की सुरक्षा
नहीं, व्यापारियों के आ रहा हूँ सर मैं, और उनकी सुरक्षा मुहैया करवाऊंगा पूरी, यानी वो बेखौफ होकर रात दिन अपनी फैक्ट्री को 24 घंटे चला सकें, हैं जी, क्योंकि आजकल सुरक्षा व्यवस्था बड़ी वो
जी जी। जी।
जी
है,
जी।
चलिए।
इसलिए उनको पूरी सुरक्षा मुहैया कराऊंगा, रात को गश्त करवाऊंगा, पुलिस की पीसीआर की
ठीक
ठीक है अनिल
ड्यूटी
ठीक
साहब, जैसा
लगाऊंगा।
ठीक है अनिल जी।
बढ़ते हैं आगे, अब हम तीसरा सवाल लेते हैं।
और तीसरे सवाल सुरेंद्र जी आप।
अनिल जी, आज के राजनीतिक तंत्र में ये जो पंचायती राज है ये क्या मायने रखता है?
नहीं, पंचायती राज ठीक
सुनो एक, इसके क्या फायदे हैं, क्या नुकसान हैं और वो कैसे हैं?
नहीं, पंचायती राज के सर फायदे हैं अगर उसको सही ढंग से उसको अपन, अपनाया जाए। पंचायती राज में यानी ग्राम पंचायत है, ब्लॉक समिति है, जिला परिषद है, और महिलाओं की पूरी भागीदारी होनी चाहिए इसमें, और हर गांव के कमेटी बनानी चाहिए। कुछ लोग अपने स्वार्थ के लिए इसका मिसयूज कर रहे हैं पंचायती राज का, तो इसलिए उस मिसयूज को ख़त्म करना चाहिए। महिला सरपंच है तो महिला को आगे काम करना चाहिए। गांव में जो ग्रांट लगती है सबका, यानी उसका हिसाब पूरे गांव को,
नहीं, आप कैसे दूर करेंगे? विधायक बन जाते हैं, समस्याएं जो गिना रहे हैं, क्या कैसे स्टेप लोगे?
उसका समस्या का मैं समस्या उसको दूर करूंगा, गांव में कमेटी बनाऊंगा।
कमेटी कैसे, मतलब कमेटी किन लोगों की कमेटी बनाएंगे आप?
ये गांव के जो बुजुर्ग लोग हैं, जो बुजुर्ग लोग हैं गांव के, जो नहीं उनके ऊपर भी एक वो करूंगा जी, हर गांव
कमेटी तो ऑलरेडी चुन के आते हैं लोग, उनके ऊपर कैसे?
वो क्या करेंगे
स्तर पे गांव के जो सीनियर सिटीजन हैं तो उसकी ड्यूटी लगाएंगे कि भाई जो पूरे इसका जो गांव में खर्ची है, है गलियों में, नालों में,
लेकिन अनिल जी गांव में तो पार्टीबाजी इतनी ज़्यादा होती है, सिर्फ पटोल इतनी ज़्यादा होती है, तो वो तो पंचायत में इतनी,
उस पार्टीबाजी को ख़त्म करेंगे जी। पूरे गांव का पार्टीबाजी से विकास थोड़ी होगा, गांव का विकास तो सब एक सहमत होंगे। पूरे गांव में आजकल ये होता है पंचायती राज का, सरपंच बढ़ गया उस मोहल्ले का, अपने अपने मोहल्ले में काम करवाता है जी, उस उधर मोहल्ले ने हमारी, मैं उसको बैठ के उनको समझाऊंगा पूरे समुचित गांव का विकास करे सरपंच, क्योंकि जब सरपंच बन जाता है पूरे गांव का प्रतिनिधित्व करता है वो, इसलिए पूरे गांव को एक नज़र से, एक आंख से देखना चाहिए जी।
तो आप कैसे दूर करेंगे उसको? यही विधायक के साथ भी है, यही विधायक के साथ भी आप, आप भी एक नज़र से देखेंगे।
हाँ, मैं भी अगर मैं विधायक बनूंगा तो पूरे क्षेत्र को एक आंख से देखूंगा जी।
ठीक है जी, ठीक है जी। और अंतिम सवाल गुप्ता जी, मैं आपसे आग्रह करूंगा, अंतिम सवाल आपके जी।
अच्छा अनिल जी, ये बताइए आप, ये राजनीतिक भ्रष्टाचार, इसका बड़ा चर्चा है आजकल, और आपने देखा है विधायक बनते हैं जब वोट लेने का समय आता है मैं बड़ा ईमानदार रहूँगा, ये रहूँगा, और बनने के बाद कितनी उनकी, कितनी बड़ी संपत्ति उनकी बढ़ जाती है।
हाँ जी, बिल्कुल बिल्कुल, हाँ जी।
तो आप इस, इस को कैसे धारणा को दूर करेंगे और क्या प्रयास करेंगे या विधायक बन जाते हैं?
तो लेकिन सर मैं सबका तो भ्रष्टाचार मिटा नहीं सकता, मैं अपनी गारंटी जरूर लूँगा।
हाँ,
अगर मैं विधायक बना, पूरी ईमानदारी और निष्ठा के साथ जनता की सेवा करूंगा और इस भ्रष्टाचार को जो इसमें कर्मचारी हैं,
राजनीतिक भ्रष्टाचार जो आपके साथ लोग, आप
नहीं उसको मैं
नेताओं में, पॉलिटिशियंस में
नेताओं में, वो भ्रष्टाचार की बात नहीं कर रहा मैं, नहीं आपके साथ जो लोग लगे हुए हैं,
नेताओं में है तो मैं अपना अपनी गारंटी ले सकता हूं जी मैं, क्योंकि मैं अगर सभी अपनी गारंटी लेंगे तो सभी भ्रष्टाचार दूरी हो जाएगा जी।
नहीं आपके साथ जो आपके नज़दीक आपके इर्द गिर्द आदमी हैं,
जो आपके इर्द गिर्द लोग हैं, जो आपके,
हाँ जी,
वो कर्मचारी नहीं है जो आपके
जो आपके साथी हैं,
नहीं नहीं उनको
जो
जो आपके वर्कर समर्थक हैं,
मैं समझा, उनको मैं समझाने की कोशिश करूंगा
हाँ
और वो नहीं माने मतलब आप
कि भाई ईमानदार, उसका मैं उनका खामियाजा वही भुगतेंगे जी। मैं
नहीं, जो आपके साथ है, जो आपका
कैसे या उन
आपके नाम पर ट्रांसफर
वर्कर है, जो आपका समर्थक है,
नहीं उनको
करवाएंगे लोगों का।
जो आपके नाम पे,
रोकूंगा, मेरे नाम पे कोई पैसा लेगा वो करेगा
उनको
तो उनको पकड़वाओगे आप, पुलिस में केस रजिस्टर कराओगे?
तो उनको मैं हाँ पुलिस में पकड़वाऊंगा जी।
जी
हाँ।
नहीं, नहीं, अभी जी इसी की बात।
हाँ जी, उनको पुलिस में पकड़वा, मेरे नाम का कोई नाजायज,
अच्छा, अगर आपकी पार्टी, आपकी पार्टी का लीडर, जो आपकी पार्टी का सबसे बड़ा लीडर है, वो खुद भ्रष्टाचार में लिप्त हो, तो क्या उस पार्टी को, उस लीडर को छोड़ देंगे तुरंत आप?
हाँ जी, हाँ जी, मैं छोड़ दूंगा एकदम, उसका मैं बहिष्कार करूंगा जी।
जी ठीक है ना जी, thank you.
चलिए, तो इसी के साथ आखिरकार सवाल जवाब राउंड अपने आखिरी पड़ाव तक आ ही पहुंचा। जूरी साहिबान, आपने बखूबी अपने फर्ज को अंजाम दिया। थोड़ी देर के लिए आपको राहत देते हैं, अब आप सिर्फ अंक देंगे और जज साहब आपको तकलीफ दूंगी मैं यहाँ पर। आप सबसे जज साहब एक कॉमन सवाल पूछेंगे और आप सबसे गुजारिश है कि उस सवाल का जवाब 30 से 45 सेकंड के अंदर ही दें। खासतौर से दया साहब आपसे गुजारिश है <laughs> 30 से 45 सेकंड। जज साहब।
बाहर जाएंगे हम रोक देंगे सवाल, आपसे आंसर रिप्लाई नहीं लेंगे। मैं ईश्वर सिंह जी से जवाब लेना चाहूँगा। मेरा सवाल सबको कॉमन है कि राजनीति में आने का आपका मकसद क्या है, आपका उद्देश्य क्या है? सवाल फिर दोहरा रहा हूँ कि राजनीति में आने का आपका उद्देश्य क्या है? सबसे पहले ईश्वर सिंह जी आप जवाब देंगे।
राजनीति में आने का मेरा उद्देश्य है कि जो हम नागरिक हैं, नागरिक हर हर इंसान देश का नागरिक है, उसमें समता का भाव हो, सबकी आर्थिक स्थिति अच्छी हो, सब लोग आर्थिक स्थिति से मजबूत होंगे तो सबका अच्छा काम होगा। और मैं चाहूँगा कि जितने भी मुद्दे, जितनी परेशानियाँ हैं, वो सब, उस सबको सही तरीके से निपटाया जाए, अच्छी सोच के साथ, विचार अच्छे हों।
जी। ठीक ठीक है जी। मोहनलाल जी, आपका राजनीति में आने का मकसद क्या है?
राजनीति में जो भ्रष्टाचार है उसको दूर करूँगा और जो राजनीतिक भ्रष्टाचार से लोगों को परेशानियाँ हैं उनको दूर करेंगे, लोगों को जागरूक करेंगे, रोज़गार दिलवाएँगे।
जी। जी। ठीक है जी। भैया साहब।
हमारा राजनीति में आने का तात्पर्य है कि हम अपने पूर्वजों ने जो स्वतंत्रता से पहले हमारे पूर्वजों ने देश के लिए कुर्बानियाँ दी उसको आगे बढ़ाने का काम करेंगे और उनके आदर्शों पर चलने का, जो हमारे पिताजी स्वतंत्रता के लिए लड़े, नायर जी के साथ, महात्मा गांधी जी के साथ हर उसमें भाग लिया, तो हम उनके आदर्शों को आगे बढ़ाएंगे और आज का जो तंत्र है, जो भ्रष्टाचार तंत्र है, उसको ख़त्म करने की बात करेंगे।
जी जी हाँ हाँ। ठीक है भैया साहब।
केवल समाज सेवा का हमारा इरादा लेकर हम यहाँ आए।
दिनेश अत्री जी।
मैं मानता हूँ कि राजनीति एक सामाजिक सेवा करने का सबसे बढ़िया माध्यम है और एक जो भ्रांतियाँ जो राजनीति के व्यक्तित्व को लेकर होगी कि वो बहुत करप्शन और बहुत वो है, मेरा इस भ्रांतियों को खत्म करने का उद्देश्य से लेकर मैं राजनीति में आया हूँ।
जी अनिल गौड़ जी।
मेरा राजनीति में आने का उद्देश्य जनता की सेवा करना है और ईमानदारी से सेवा करना है, क्योंकि आजकल नेता जो बनते हैं, एमएलए, मंत्री, सब अपनी जेब के लिए बनते हैं, तो मैं ईमानदारी के लिए जनता की सेवा करने आया हूँ।
जी। Thank you Anil Gaur ji.
तो आखिरकार सवाल जवाब राउंड यहाँ पर पूरा होता है। बहुत शुक्रिया आप सबका, आपने तय वक्त के अंदर ही जवाब दिए। और अब बारी है तीसरे राउंड व्यक्तित्व और नेतृत्व की। व्यक्तित्व और नेतृत्व राउंड के तहत मैं तमाम जूरी सदस्यों से गुजारिश करूंगी कि वो संबोधन राउंड और सवाल जवाब राउंड के दौरान ही सभी उम्मीदवारों के व्यक्तित्व और नेतृत्व की परख करते हुए उन्हें अंक दें, क्योंकि इसके लिए हमने अलग से कोई राउंड नहीं रखा है। तो उम्मीद है आपने पहले से दोनों राउंड्स के मद्देनज़र इन तमाम बातों का ख्याल रखा है और इस तीसरे राउंड के लिए इन्हें अंक देंगे। इसी के साथ राई हलके का जूरी राउंड अपने अंजाम तक पहुंचता है। जाहिर सी बात है, हर मुकाबले के बाद, राई हलके के इस मुकाबले के बाद भी सभी को इंतजार है नतीजों का और ये जानने का कि आखिरकार इन टॉप फाइव उम्मीदवारों में से किसे चुना गया है khabrain abhitak के इस मंच के जरिए राई का सबसे बेहतरीन उम्मीदवार। बताएंगे आपको, लेकिन एक छोटे से ब्रेक के बाद।